Hey my dear students, this is Biswajit and welcome to my channel Be Smarty. आज के इस video में हम लोग male reproductive system के बारे में पढ़ने जा रहे हैं और आप लोगों के दिमाग में जो भी सवाल होगा ना, वो सारा का सारा जो क्वेश्चन होगा वो सब मैं यहाँ पे इस वीडियो में डील करने वाला हूँ। और जब ये वीडियो कंप्लीट हो जाए ना, फिर आप कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से उठाकर देख लेना, मिस नहीं होगा, सारा का सारा मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। So without wasting more time let's get the video started. देखो, ये जो male reproductive system होता है ना, ये बहुत सारे ऑर्गन से मिलकर बनता है। जैसे कि यहाँ पे कौन कौन से ऑर्गन आ जाएंगे, जैसे आपका आ जाएगा penis, scrotum, testis, seminal vesicle, prostrate gland, vas deferens, epididymis और urethra. इन आठों से मिलकर आपका ये male reproductive system बनता है। ठीक है, तो चलो हम लोग थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं, थोड़ा फिगर हम लोग देख लेते हैं। तो फिगर में देखो, ये जो आपको पार्ट दिख रहा है, ये पार्ट आपका कहलाता है ब्लडर, और इसी ब्लडर में हमारा यूरिन होता है। ठीक है, उसी के जस्ट पीछे आपको छोटा सा ये ग्रीन कलर का कुछ दिख रहा होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं सेमिनल वेसिकल, और इसका क्या काम है वो भी मैं आने वाले स्लाइड्स में आपको बता दूंगा। इसके साइड में आप यहाँ पे ये नीचे देख सकते हो, ये पोर्शन को हम लोग बोलते हैं prostrate gland. ठीक है, और ये जो पाइप आपको दिख रहा है, इस पाइप को इस पाइप को हम लोग कहते हैं vas deferens. ठीक है, ये जो आपको पार्ट दिख रहा है लंबा सा, जो हमारे बॉडी के बाहर निकला होता है, मेल के बॉडी के बाहर निकला होता है, उसको हम लोग कहते हैं पीनस। ठीक है, इसको पेनिस नहीं, पीनस। नेक्स्ट, इसके नीचे जो ये आपको पार्ट दिख रहा है बॉल टाइप का, that is called testicle. इसको हम लोग टेस्टिकल भी कहते हैं, टेस्टिस भी कहते हैं, कंफ्यूज मत हो जाना। ठीक है, और ये जो पाइप आपको दिख रहा है, जिस पाइप से यूरिन निकलता है और स्पर्म निकलता है, इसको हम लोग कहते हैं urethra. और इसी बॉल के पहले ये जो आपका टेस्टिकल है, टेस्टिकल के ऊपर जो आपको छोटा सा पार्ट दिख रहा है, ये वाला पर्पल कलर का, इस पार्ट को हम कहते हैं epididymis. तो ये हमने फिगर के थ्रू हमने देख लिया कि किसको हम लोग बोलते क्या है। ठीक है, तो अब आगे हम लोग थोड़ा सा सीख लेते हैं, और आगे जानने से पहले थोड़ा सा और हम लोग सीख लेते हैं। जैसे कि अगर मैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करूं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करूं, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपका मेल फीमेल दोनों आ जाएगा। ठीक है, ध्यान से देखना, ये स्लाइड को थोड़ा ध्यान से देखना। तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हमारा मेल आता है और साथ में फीमेल भी है। ठीक है, अब इसमें क्या हमको ध्यान में रखना है कि मेल में होने वाले जो चीज़ होते हैं या फिर जो भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, उसको हम लोग कहते हैं मेल गोनाड, मेल गोनाड। ठीक है, और फीमेल में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उसको हम लोग कहेंगे फीमेल गोनाड।
ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। अब चलते हैं आगे। अब देखो, मेल गोनाड में होता है मेल गैमेट्स और फीमेल गोनाड में होता है फीमेल गैमेट्स। ठीक है, मेल गैमेट्स को हम लोग बोलते हैं मेल सेक्स सेल्स। ठीक है, और फीमेल गोनाड फीमेल गैमेट्स को बोलते हैं फीमेल सेक्स सेल्स, या हम इसको एक और नाम भी बोल सकते हैं जर्म सेल्स, जर्म सेल्स के नाम से भी बोला जाता है। ठीक है, जर्म सेल्स। ठीक है बच्चों, यहाँ तक तो I hope कि कोई दिक्कत नहीं होगा। चलो नीचे देखते हैं। नेक्स्ट हमारा आएगा इसी में, अगर मैं बोलूँ कि मेल गैमेट्स में क्या होता है भाई, मेल गैमेट्स में आपका होता है क्या, अच्छा चलो उससे थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, ये वाले पार्ट में चलते हैं। ये जो मैंने आप लोगों को बताया, ये ये मेल गोनाड और फीमेल गोनाड। तो मेल गोनाड आखिर है क्या? मेल गोनाड में आपका होता क्या है, Testis. ठीक है, मेल गोनाड में आपका होता है Testis और Testis में होता है आपका male gametes. In the similar way female gonad में आपका क्या होता है, ओवरी, और ओवरी के अंदर जो होता है that is called आपका फीमेल गैमेट्स। समझ गए इस बात को? और नीचे आते हैं इसको, अभी ये खत्म नहीं हुआ, अभी थोड़ा सा और नीचे आएगा। इसमें आपका हो जाता है मेल गैमेट्स, या फिर हम बोल सकते हैं मेल गैमेट्स को हम लोग बोल सकते हैं हमारा स्पर्म, स्पर्म्स। ठीक है, और जो फीमेल गैमेट्स होता है ये हमारा हो जाएगा ओवम या एग जिसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, तो इस पार्ट में, इस वीडियो में हम लोग सिर्फ male reproductive system के बारे में ही बात करने वाले हैं, तो फीमेल वाले को हम लोग किसी दूसरे दिन कवर करेंगे। ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। हम लोग चलते हैं अब आगे। ये पार्ट मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले हम लोग थोड़ा सा वर्क एंड फंक्शन पढ़ लेते हैं, अच्छे से समझेंगे। ठीक है, देखो जी ये गोनाड होता है ना, ये गोनाड का काम क्या होता है, गोनाड का काम क्या होता है, gonads are sex glands that are the part of male and female reproductive system. In males they are testes और testicles and in female they are the ovaries. ठीक है, जैसे मैं आपको बताया कि एक ओवरी होता है उसको ओवरी कहते हैं, एक से ज़्यादा होता है तो ओवरीज कहते हैं। आगे चलते हैं। ये गैमेट्स क्या होता है भाई, गैमेट्स को अभी मैंने बोला कि इसको हम लोग सेक्स सेल भी कहते हैं। जैसे कि gametes are the male and female reproductive cells, the male gametes are called sperm and the female gametes are called ovum या एग्स, जैसा आपको मैंने बताया। चलो आगे चलते हैं। Testis, Testis क्या होता है भाई, it secretes the male sex hormone टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, टेस्टोस्टेरोन जो होता है वो मेल सेक्स हार्मोन होता है। अब मैं यहाँ पे आपको टेस्टोस्टेरोन के बारे में कुछ बताता हूँ। देखो, जो बॉयज़ में प्यूबर्टी के समय में जो भी बॉडी में ग्रोथ होती है वो सारा का सारा टेस्टोस्टेरोन का ही काम है। एक मेल का जो सबसे मेन हार्मोन होता है that is testosterone. Testosterone के दो फंक्शन होते हैं। सबसे पहला होता है कि ये स्पर्म का फॉर्मेशन करता है एंड सेकेंड ये हमारे मसल ग्रोथ में हेल्प करता है। ठीक है, आपको ये दो बात ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आता है स्क्रोटम। अब ये भाई स्क्रोटम क्या है, चलो मैं तो आपको पहले पिक्चर में ले चलता हूँ। ये देखो, ये पार्ट है स्क्रोटम, ये जो है ये है आपका स्क्रोटम। स्क्रोटम क्या है भाई, वो पाउच, ये टेस्टिस या टेस्टिकल जिस पाउच में होता है उसको हम लोग कहते हैं स्क्रोटम। देखते हैं इसका क्या फंक्शन है भाई। इसका फंक्शन क्या है, the bag of skin that holds and help to protect the testicles. ये क्या करता है, टेस्टिकल्स को बचा कर रखता है, प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, the testicles make sperm and to do this the temperature of the testicles need to be cooler than the than the inside of the body. अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा फैक्ट ये है कि हमारे बॉडी में स्पर्म फॉर्म होने के लिए हमारे जो मेन बॉडी का टेम्परेचर है ना, उससे कम टेम्परेचर होना चाहिए टेस्टिस का, यानी टेस्टिकल्स का। अगर उससे कम टेम्परेचर नहीं हुआ बॉडी के टेम्परेचर से तो वो स्पर्म फॉर्मेशन नहीं होगा। अगर कोई आपको पूछे कि हमारे बॉडी में स्पर्म के फॉर्मेशन के लिए जो एग्जैक्ट या जो पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है वो कौन सा होता है, तो आप क्या बोलोगे भाई, थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस। क्या बोलोगे, थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस। हमारे बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, तो हमेशा याद रखना कि स्पर्म फॉर्मेशन के लिए हमारे जो बॉडी है उस मेन बॉडी टेम्परेचर से तीन डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर होना चाहिए हमारे स्क्रोटम का, यानी हमारे टेस्टिस में, जिसके वजह से स्पर्म फॉर्म हो पाए। ठीक है, और इसी वजह से जो टेस्टिकल्स होते हैं यानी स्क्रोटम जो है वो हमारे बॉडी के बाहर होता है, यानी पूरे मेल बॉडी में। ये मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये, चलो मैं इसी पिक्चर से आपको समझाता हूँ ये क्या है, मैं आपको बाद में बताऊँगा। ये देखो, ये जो आपका टेस्टिकल्स है इसके पीछे ये आपको येलो कलर का पाउच दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखो ये पाउच दिख रहा है। ठीक है, तो इसी पाउच को हम स्क्रोटम कहते हैं। और भाई ये देखो हमारे बॉडी के बाहर होता है, मेल के बॉडी के बाहर होता है ये स्क्रोटम। क्यों होता है, रीज़न क्या है, क्योंकि थ्री डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर होना चाहिए हमारे बॉडी के रिगार्डिंग। अगर ऐसा नहीं हुआ तो स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं होगा। नेक्स्ट, vas deferens. अब ये vas deferens क्या है भाई, the sperms formed in testis are carried through the tube called vas deferens. ठीक है, तो ये जो vas deferens होता है, ये चलो आ जाओ पिक्चर में, ये देखो यहाँ पे ये है आपका vas deferens. ये आपको लाइन दिख रहा है, ये लाइन, ये देखो ये जो लाइन है, जो लाइन क्या करता है, ये वो ट्यूब है जो स्पर्म को यहाँ से epididymis से कैरी करके ले आता है। ये आपको पूरा मैं बताऊंगा कि कैसे होता है, ठीक है। अभी आप जान लो कि vas deferens एक ट्यूब है जिसका काम होता है कि वो epididymis से स्पर्म को लेकर पीनस तक पहुंचाता है, ठीक है ना। Next epididymis. अब भाई ये epididymis का काम क्या है? Epididymis का काम क्या होता है? The epididymis is a long coil tube that stores sperm and transport it from the testis, ठीक है। तो इसका काम होता है कि टेस्टिस से स्पर्म को कलेक्ट करना और कलेक्ट करके वहाँ पे स्टोर करके रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट। अब ये भाई prostrate gland क्या है? Prostate gland is located just below the bladder in men and surrounds the top portion of the tube that drains urine from the bladder. The prostate primary function primary function is to produce the fluid that nourish and transports sperm यानी सेमिनल फ्लूइड। ये अगर मैं आपको ले चलूँ यहाँ पे पिक्चर में देखो, ये देखो यहाँ पे, ठीक है, ये वाला पोर्शन ये है आपका prostrate gland, ठीक है। अब ये prostrate gland के सामने आपको दिख रहा होगा ये छोटा सा जगह है जिसको हम लोग बोलते हैं स्पिंक्टर मसल, स्पिंक्टर मसल, और ये सिकुड़ता है और फैलता है, सिकुड़ता है और फैलता है। तो इसी से यूरिन जो है ना वो ब्लडर से prostrate gland में आता है। लेकिन यहाँ पे अगर हम रिप्रोडक्शन चैप्टर पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे prostrate gland का मेन फंक्शन होगा ये न्यूट्रिशन ऐड करता है। क्या करता है भाई? न्यूट्रिशन ऐड करता है। किस में ऐड करता है? स्पर्म में। Next seminal vesicle. Seminal vesicle का क्या काम है? Seminal vesicle and prostate gland add their secretion to sperms so that the sperms are now in a liquid. यानी कहने का मतलब क्या है कि prostate gland and seminal vesicle, picture में अगर मैं बात करूं prostate gland and seminal vesicle कहाँ पे है, देखो ये है हमारा prostrate gland, यहाँ पर ये है हमारा सेमिनल वेसिकल, और दोनों देखो इस पाइप से आके ज्वाइन हुआ है, ठीक है, इस पाइप से ज्वाइन हुआ। देखो ये vas deferens यहाँ से गया और ये पाइप आके ज्वाइन हुआ, और इन दोनों का काम है कि ये कुछ इस तरह के न्यूट्रिएंट्स को निकालता है जो हमारे स्पर्म्स को और न्यूट्रिशियस बना देता है, ठीक है। स्पर्म बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है क्योंकि एक स्पर्म से ही पूरे ह्यूमन का या एक लिविंग थिंग का फॉर्मेशन होता है। सोचो वो कितना ज़्यादा न्यूट्रिशियस होगा। The secretions of sorry कहाँ गया हम्म The secretions of seminal vesicle and prostate gland provide nutrition to the sperm and also make their further transport easier. यानी ये न्यूट्रिशन तो ऐड करता ही है और क्या करता है साथ साथ में इसमें थोड़ा सा इसको ये मोटाइल बना देता है। मोटाइल का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा ये इजीली मूव कर सके। इसी को हम लोग कहते हैं सीमन, ठीक है, S E M E N.
ठीक है, तो स्पर्म जो होता है वो थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होता है, लेकिन जैसे ही वो prostrate gland और सेमिनल वेसिकल के पास आता है तो इसमें से कुछ न्यूट्रिएंट्स, कुछ लिक्विड उसमें ऐड हो जाते हैं, जिसके वजह से स्पर्म थोड़ा सा मोटाइल हो जाता है, वो ईजिली मूव कर सकता है। और इस समय जो हमारे बॉडी से निकलता है that is called semen, इसको हम लोग कहते हैं सीमन। अब ये स्पर्म नहीं है, ये सीमन है, ध्यान रखना। यूरेथ्रा, अब ये यूरेथ्रा क्या है भाई? In males urethra forms the common passage for both sperms and urine. अगर मैं मेल की बात करूं तो एक मेल में जो यूरेथ्रा होता है, यूरेथ्रा ही कॉमन पैसेज होता है किस चीज़ का भाई? स्पर्म को कैरी करने का भी और साथ साथ में यूरिन को भी कैरी करने का। लेकिन अगर मैं Female Reproductive System की बात करूं तो फीमेल में दोनों अलग अलग होते हैं, वो दोनों सेम नहीं होता। यूरिन अलग जगह से पास होता है और जो ओवम या स्पर्म जो अंदर जाता है वो अलग जगह से जाता है, ठीक है। It carries the sperms to an organ called penis which opens outside the body. और यूरेथ्रा स्पर्म को ले जाकर कहाँ तक पहुँचाता है? पीनस तक, जो हमारे बॉडी के बाहर होता है। अब भाई ये पीनस क्या है? The penis passes the sperms from the man's body into the vagina of the women's body during mating for the purpose of reproduction. जब एक मेल एक फीमेल के साथ मेटिंग करता है तो उस समय जो हमारे पीनस का काम क्या होता है कि वो स्पर्म को वजाइना के अंदर डाल देता है। अभी वजाइना क्या है भाई? Female Reproductive System एक पार्ट होता है वजाइना, जिसके अंदर पीनस जाता है और उसके बाद वहाँ से स्पर्म कैरी होकर फीमेल बॉडी में चला जाता है, ठीक है। ये भी हम लोग आगे पढ़ेंगे जब हम लोग फीमेल रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे तब। अब जरा यहाँ पे देखो, अभी मैंने क्या कहा, ये जो यहाँ पे आपको पीनस दिख रहा है, सॉरी हम्म ये जो आपको यहाँ पे पीनस दिख रहा है इसका शेप कुछ अलग है, और यहाँ पे देखो ये जो आपको पीनस दिख रहा है यहाँ पे इसका शेप कुछ अलग है, ठीक है। तो ये पीनस को हम लोग कहते हैं इरेक्टेड। जब तक एक पीनस इरेक्ट नहीं होगा तब तक उसमें से स्पर्म या सीमन जो है वो फीमेल वजाइना के अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा और देख लेते हैं। ये देखो, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है पार्ट है कि एक स्पर्म के कितने पार्ट्स होते हैं और ये कैसे मूव करता है, ठीक है। ये देखो, ये हमारा हो गया स्पर्म का हेड, इस पार्ट को हम कहते हैं हेड, ये हो गया मिडिल पार्ट और ये हो गया इसका टेल, ठीक है। इसके हेड में होता है एक्रोसोम। एक्रोसोम में क्या होता है भाई? डाइजेस्टिव एंजाइम्स होती हैं। इसके बीच में इसी हेड में न्यूक्लियस होता है, जिस न्यूक्लियस में तेईस पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं।
उसके मिडिल पार्ट में ये कॉलर होता है जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, और इसके लास्ट में ये आपका टेल होता है, ठीक है। और इस टेल का काम क्या होता है, ये स्पर्म को मूव करने में मदद करता है, और इसका नाम क्या है भाई, फ्लैजम, फ्लैजिलम, ठीक है, समझ गए। चलो यही यहाँ पे दिया हुआ है। और ये पूरा का पूरा स्पर्म जो है, यहाँ से देखो पूरा का पूरा एक कोटिंग किया हुआ है, दिख रहा है आपको, ये हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, समझ गए, ये हमारा साइटोप्लाज्म है यहाँ पे। तो ये पूरा का पूरा जो है एक लिविंग सेल है, समझ गए। तो बच्चों अब यहाँ पे एक और चीज़ समझ लो, जब भी एक मेल एक फीमेल के साथ मेटिंग करना चाहता है या फिर वो रेडी होता है, उस समय होता क्या है, ये आपका जो टेस्टिस है, ये टेस्टिस स्पर्म को क्रिएट तो पहले ही कर चुका होता है, अब वो क्या करता है, वो एपिडर्मिस के पास भेज देता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्पर्म जो है वो क्रिएट हो जाता है। उसके बाद धीरे धीरे ये एपिडर्मिस से ये आपको जो दिख रहा है vas deferens, ये vas deferens क्या करता है, इसको कैरी करता है। कैरी करते करते जैसे ये prostrate gland और सेमिनल वेसिकल के पास लेकर आता है, ये सेमिनल वेसिकल और prostrate gland इन दोनों का काम क्या होता है कि ये इसमें न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर देते हैं और इसमें थोड़ी सी फ्लूइडिटी जो है उसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है, जिसके वजह से स्पर्म क्या होता है, मोटाइल हो जाता है। अब मोटाइल होने के बाद वो धीरे से यहाँ से ऐसे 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 कैरी होते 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 बाई थ्रू पीनस ये क्या होता है, फीमेल के वजाइना के अंदर चला जाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है वो प्रोसेस male reproductive system में होता है। तो यहाँ पे I hope कि अब कोई दिक्कत नहीं होगा, male reproductive system आपने अच्छे तरीके से सीख लिया है। तो कुल मिलाकर बस यही है, कभी-कभी क्वेश्चन आपका ये पूछ देता है कि ऐसा क्यों है कि स्क्रोटम हमारा बॉडी के बाहर होता है, तो मैंने आपको बताया क्यों, क्योंकि हमारे बॉडी में जो हमारा नॉर्मल टेम्परेचर होता है उससे तीन डिग्री कम टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है स्पर्म को फॉर्म करने के लिए, ठीक है। अगर इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी और क्वेरी हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके मुझे पूछना। And thank you so much for watching this video. मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में, एंड तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching Study Net.